Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। ये आप लोगों की quick energy update है और हम देखेंगे आपके पर्सन की करंट फीलिंग्स और थॉट्स आपके लिए क्या हैं। ये सारे स्टार साइंस की रीडिंग होती है, ये एक short reading है और बिल्कुल टाइमलेस है। सो देखते हैं कि आपके पर्सन आज कैसा फील कर रहे हैं और क्या सोच रहे हैं। Let's find out. सो सबसे पहले है हमारे पास the high priestess, the fool, फिर है six of pentacles, queen of chalices. हो सकता है किसी को रैबिट्स पसंद हैं, किसी को ग्रीनरी बहुत पसंद है, नेचर बहुत पसंद है। फिर है हमारे पास फाइव ऑफ वॉन्ड्स, फिर है नाइट ऑफ चैलिसेस जो कि नाइट ऑफ कप्स है, एस ऑफ पेंटिकल्स, फिर है हमारे पास the world. Bottom of the deck पर है क्वीन ऑफ पेंटिकल्स। सो आपके पर्सन की फीलिंग्स और थॉट्स बहुत ज़्यादा स्पेसिफिक होने वाले मैसेजेस सबके साथ रेजोनेट नहीं करेंगे। हमेशा हम डिफरेंट एनर्जीज़ में ट्यून इन होते हैं, याद रखिएगा। रोज़ की रीडिंग हर किसी के साथ मैच नहीं हो सकती है और कार्ड्स आपकी थॉट्स को रिफ्लेक्ट करते हैं, ये भी याद रखिएगा। सो फ्रेंड्स, uh, क्या सोच रहे हैं आपके पर्सन और कैसा फील कर रहे हैं? They really need your love. They feel के आप बहुत लविंग इंसान हैं, नर्चरिंग हैं, लेकिन कभी भी वो आपके प्यार का, आपकी एफर्ट का सिला नहीं दे सके। कुछ लोगों के दरमियान एक स्पेसिफिक सिचुएशन हुई है, मुझे ऐसा लग रहा है कि कुछ और लोगों के सामने एक ग्रुप ऑफ फ्रेंड्स था जिसमें आप लोग बैठे हुए थे और आपके पर्सन ने आपको इंसल्ट किया है किसी ने, या फिर आपका मजाक उड़ाया है और वहाँ पर आपके पर्सन ने आपको ओन नहीं किया, आपका साथ नहीं दिया। अब कुछ लोगों के लिए ये सिचुएशन है, कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि फैमिली में पता चल गया आपके कनेक्शन का, उन्होंने अपनी फैमिली में आपके लिए स्टैंड नहीं लिया, उन्होंने अपनी फैमिली में आपके बारे में बात नहीं की, आपको let down कर दिया और इस चीज़ ने आपको बहुत हर्ट किया। और मुझे लग रहा है कि ये इंसान भी इस चीज़ को रियलाइज़ कर रहे हैं कि उन्होंने गलत किया, उन्हें आपके लिए स्टैंड लेना चाहिए था। और हो सकता है कि आप दोनों के दरमियान इस बात पर बाद में फ़ाइट हुई और फिर आप लोगों के दरमियान नाराज़गी हो गई। ब्रेकअप नहीं लग रहा है मुझे, because I do feel कि अभी भी कनेक्शन तो आप लोगों का है, ख़त्म नहीं हो रहा है और अभी ख़त्म होता हुआ नज़र भी नहीं आ रहा। I feel कि अब एक नया स्टार्ट हो रहा है आपका आपके पार्टनर के साथ। मुझे ये नज़र नहीं आ रहा कि ये इंसान उस इंसान को जाके कुछ कहेंगे या फैमिली में जाके स्टैंड लेंगे। अभी भी वो इस रिलेशनशिप को सीक्रेट रखना चाहते हैं।
वो सपोर्ट ज़रूर करना चाहते हैं आपको, वो चलना चाहते हैं आपके साथ, बट I feel कि आपके पर्सन का कोई बहुत लंबा प्लान है। वो ये सोच रहे हैं कि हम कुछ प्लान करेंगे, ट्रैवल का प्लान करेंगे, या कोई गोल है उनके जहन में कि ये जब हम कंप्लीट कर लेंगे तो फिर वो स्टैंड लेंगे आपके लिए, लेकिन तब तक हम अपने इस कनेक्शन को सीक्रेट रखेंगे। इसमें कोई शक नहीं कि ये इंसान आपकी वैल्यू भी जानते हैं, आपसे प्यार भी करते हैं, आपसे अपोलोजाइज़ भी करेंगे ये इंसान, जो कुछ भी हुआ, जो दो सिचुएशंस मैंने आपको बताई, अगर उसमें से कोई भी नहीं है, कोई तीसरी सिचुएशन थी, स्टिल ये इंसान आपसे माफ़ी मांगेंगे। लेकिन आपके पर्सन ने कोई प्लान ऐसा बनाया है अपने जहन में, कोई प्लानिंग वो ऐसी कर रहे हैं जो एक लॉन्ग टर्म प्लानिंग है, जो जल्दी होती हुई नज़र नहीं आ रही है। मे बी you want कि अब जल्दी सबको बताओ, ऑफिशियल करें कनेक्शन को, चीज़ें सीरियस होनी चाहिए, मे बी हमें शादी करनी चाहिए। I know सब शादी के लिए नहीं देख रहे, बट फॉर एग्जाम्पल आप कुछ सीरियस चाह रहे हैं, आप चाह रहे हैं कि एटलीस्ट सबको पता चले कि हम रिलेशनशिप में हैं, घर वालों को पता हो। बट ये इंसान, इनके जहन में कोई बड़ा प्लान है, कोई लॉन्ग टर्म प्लान है जो अभी एग्जीक्यूट होता हुआ नज़र नहीं आ रहा। मे बी ये इंसान पैसों के मामले में डिपेंड करते हैं, अभी इंडिपेंडेंट नहीं है कम्प्लीटली। मे बी वो ये सोच रहे हैं कि जब वो इंडिपेंडेंट एक्सक्यूज़ मी हो जाएंगे, उनका ख़ुद का बिजनेस हो या वो बाहर चले जाएं, कहीं और सेटल हो जाएं, फिर वो कोई बड़ा स्टेप लेंगे आपके लिए। सो फ़िलहाल आपके पर्सन आपसे बात करते हुए नज़र आ रहे हैं, आपसे माफ़ी मांगते हुए नज़र आ रहे हैं, और हो सकता है वो आपको ये भी बताएंगे कि मैंने ये चीज़ प्लान की है, तुम मेरा वेट करो। स्पेशली अगर आप मेल के लिए देख रहे हैं, वो ये कहेंगे कि तुम मेरा वेट करो और मेरा साथ दो, और ये गोल जब हमारा कंप्लीट होगा तो फिर हम सबको बताएंगे भी, हम कनेक्शन को आगे भी लेकर जाएंगे, हम सब करेंगे। बट कोई प्लान वो आपको देने वाले हैं जो उन्होंने बनाया है, एंड मे बी ये प्लान I don't know आपको पसंद आएगा या नहीं, क्योंकि मुझे लग रहा है कि आप में से कुछ लोग ऑलरेडी काफ़ी वेट कर चुके हैं या आप उस पॉइंट पर हैं कि जहाँ पर अब आपको कुछ रियल चाहिए है, राइट? बट आपके पर्सन के जहन में ये चीज़ें चल रही हैं। सो ये आपकी quick energy update थी। फ्रेंड्स, अगर अभी तक आप लोगों ने मुझे मेरे Second Channel पर सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा मेरे Second Channel का। So thank you so much for watching this video. मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। आप अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। Love you lots, bye bye.